Hello dear friends, welcome back to It's Okay Classes. I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ ये डिस्कस करने वाली हूँ कि डीएलएड के एग्ज़ाम 3rdsemester के कंप्लीट हो चुके हैं और बहुत सारे बच्चों ने इस बार CTET 2023 का फॉर्म फिल किया होगा आप लोगों ने, जो कि 20 अगस्त को होने वाला है। तो अभी आपको सबसे ज़्यादा फोकस किस पे करना है? अभी आपको CTET पे सबसे ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि उसके एग्जाम में अगर देखा जाए तो केवल आपके पास एक महीना है, मतलब 1 मंथ है केवल आपके लिए। ये टाइम बहुत कम नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइम अगर आप प्रॉपर तरीके से अपनी तैयारी करते हो, Strategy बना के तैयारी करते हो, तो ये टाइम इनफ है आपके लिए। अच्छा, यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें आपसे कहना चाहूँगी। सबसे पहली चीज़ तो मैं ये कहूँगी कि CTET की तैयारी के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपनी सीडीपी अच्छी कर लेनी है। और सीडीपी के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कुछ है तो वो है फर्स्ट सेमेस्टर के नोट्स आपके। सबसे पहले फर्स्ट सेमेस्टर के नोट्स उठाइए, एक बार पूरी रीडिंग कर लीजिए अपनी सीडीपी की, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद कहीं से आप क्लासेस जो है वो लेना चाहे तो ले सकते हैं, अदरवाइज ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, क्योंकि आप लोगों का जो CTET एग्जाम है ये आपका रट्टा मार एग्जाम नहीं है, ये आपका कॉन्सेप्ट बेस्ड एग्जाम है। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है आप फटाफट से एग्जाम क्लियर कर लोगे। एग्जाम CTET का इतना ज़्यादा इजी है, इतना ज़्यादा इजी है, बट उनके लिए इजी है जो कॉन्सेप्ट बना के स्टडी करते हैं, जो प्रॉपर अपना क्या है समझ के स्टडी करते हैं। अगर आप रटने की कोशिश करोगे CTET आपसे क्वालिफाई नहीं होगा, क्योंकि CTET पूरा और पूरा समझ बेस्ड एग्जाम है। इसलिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखना कि आप लोगों को चीज़ों को समझ के करना है, एग्जाम पेपर को समझ के वहाँ पे करना है, रटने की कोशिश मत करिएगा, CTET आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। और जो बच्चा समझने वाला है वो CTET में बहुत अच्छा स्कोर कर सकता है, क्योंकि पूरा पेपर आपका, वो मैथ हो, वो हिंदी हो, वो सीडीपी हो आपकी, या फिर वो ईवीएस हो, ये सारे आप लोगों के कॉन्सेप्ट बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं ना वो यहाँ पे पूछे जाते हैं। इसलिए ईवीएस की तैयारी थोड़ी अच्छे से कर लेना, वो एनसीईआरटी से आपके ईवीएस के जो क्वेश्चंस हैं वो आते हैं, और उसके बाद आप लोगों को कॉन्सेप्ट बेस्ड बना के स्टडी जो है वो अपनी करनी है। अभी जो बच्चे CTET की तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं उनसे मैं सबसे पहले कहूँगी एक आप लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर की बुक ले लीजिए। आप यूथ कंपटीशन करके बुक आती है, उसकी आप लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर की बुक ले लीजिए और वो लेके आइए पहले। और सबसे पहले आप उठाइए एक लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर और देखिए कितने क्वेश्चंस आप कर पा रहे हो। सबसे पहले ये चेकआउट करिए कितने क्वेश्चंस आप कर पा रहे हो। आपने देखा कि आपसे अगर क्वेश्चन कितने बन रहे हैं, सीडीपी में कितने बन रहे हैं, ईवीएस में कितने बन रहे हैं, मैथ में कितने क्वेश्चन कर पा रहे हो, इंग्लिश संस्कृत में कितने क्वेश्चन कर पा रहे हो, हिंदी में कितने क्वेश्चन कर पा रहे हो। फिर देखो अभी स्कोर कितना आ रहा है। इसके बाद जब आप अपना स्कोर देख लीजिए, फिर आप देखिए कि आप लोग क्या ऑलरेडी पीछे पढ़ चुके हैं, क्या आप फर्स्ट सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर में पढ़ चुके हो। उसके बाद फिर आपको लगता है जो टॉपिक्स आपने पढ़े ही नहीं अभी तक आपके सिलेबस में नहीं है, जैसे ईवीएस है, ईवीएस एनसीईआरटी से आती है आपके CTET में, तो वो आप लोगों को नहीं पढ़ी होगी क्योंकि एनसीईआरटी हम लोग पढ़ते नहीं है, हम लोग एससीईआरटी से ज़्यादातर चीज़ें जो है वो पढ़ते हैं। तो उसके लिए आपको क्या कर लेनी, उसके लिए आपको अपना जो है वो कोई आप यूट्यूब पे देख सकते हैं या फिर अपनी एनसीईआरटी की सिक्स टू एट बुक्स पढ़ सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं आप लोग को एनसीईआरटी बुक्स पढ़ने के लिए नहीं कहूँगी, बिकॉज इसलिए क्योंकि बहुत टाइम टेकिंग होंगी, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा आपको सिक्स टू एट तक की बुक्स पढ़ने में और आप पता ही नहीं लगा पाओगे कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो कोई CTET की प्रिपरेशन करा रहा हो आप, उससे क्या है ईवीएस के नोट्स ले लीजिए, बिकॉज ईवीएस में क्या है, ईवीएस में आप आराम से जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं बस आपको पढ़ लेनी, क्योंकि कुछ चीज़ें एग्जैक्ट हैं जो आप पूछी ही पूछी जानी है आपके, ठीक है, एनसीईआरटी से, तो वो ईवीएस की तैयारी तैयारी कर सकते हो। मैथ के लिए कोई तैयारी करने की जरूरत नहीं है आपको, हिंदी के लिए कोई तैयारी करने की जरूरत नहीं है, सीडीपी के लिए कोई तैयारी करने की जरूरत नहीं है आपको। संस्कृत जो है वो संस्कृत देखो कोई तैयारी नहीं कराता है। संस्कृत की सीरियसली अगर देखोगे तो CTET में कोई प्रिपरेशन नहीं कराता, क्योंकि संस्कृत में आप प्रिपरेशन करा ही नहीं सकता कोई टीचर। उसका रीजन है आपको कुछ चीज़ें आ सकती है, लेकिन अगर आप सोच रहे हो पच्चीस में से पच्चीस नंबर हम ले आए संस्कृत में, तो दिस इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि संस्कृत बहुत टफ लेवल की आ जाती है और सीडीपी में संस्कृत सॉरी संस्कृत की जो पैडागॉजी है वो बहुत टफ हो जाती है, इसलिए वो पढ़ाना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। कुछ टीचर्स पढ़ाते हैं लेकिन प्रॉपर नहीं पढ़ा सकते उसको। CTET अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हो, सबसे ज़्यादा अगर कुछ इंपॉर्टेंट है वो है प्रैक्टिस। CTET में आप जितनी प्रैक्टिस कर सकते हो उतनी प्रैक्टिस करिए। लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर आपके रिपीटेड रिपीटेड क्वेश्चंस आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन तो रिपीट होते हैं आपके हर साल, तो इसलिए सबसे पहले लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर को जरूर सॉल्व करिए और उनको बार बार सॉल्व करिए। मतलब क्या है, जितनी आप ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ही अच्छा स्कोर आप CTET में कर पाओगे। CTET में रटने की कोशिश मत करिएगा, रिवीजन करिए और समझ बनाइए और प्रैक्टिस करिए, क्वेश्चंस मल्टीपल क्वेश्चंस करिए, क्योंकि CTET क्वेश्चंस मांगता है, आपकी प्रैक्टिस जो है वो क्वेश्चन से होने वाली है और CTET में जितने आप क्वेश्चंस करोगे उतनी अच्छी आपकी प्रैक्टिस होने वाली है। तो अगर हम यहाँ पूरा कंक्लूजन निकालें कि CTET की तैयारी कैसे करनी है, तो मैं आपको सबसे पहले ये कहूँगी कि आप एक लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर ले लीजिए, वो आप यूथ कॉम्पिटिशन का ले सकते हैं या किसी और भी ले सकते हैं। वैसे मुझे लगता है यूथ का ठीक है, कुछ उसमें गलतियाँ होती है लेकिन फिर भी बेटर है। ये आप अरिहंत का जो है वो ले सकते हैं, अरिहंत का भी ठीक आता है आपके, ओके। दूसरी चीज़ आप लोगों को ये करनी है कि आप लोगों को डेली कम से कम एक सेट की प्रैक्टिस ज़रूर करनी है, मतलब एक last question, last year question paper एक, एक आपको ज़रूर लगाना है, ओके। उसके बाद जब आप क्वेश्चन पेपर लगाओगे तो आप देखोगे बहुत सारी चीज़ें सेम है और ऑलरेडी आप फर्स्ट सेकंड थर्ड में पढ़ चुके हैं बहुत सारी चीज़ें, ओके। जो चीज़ें नहीं पढ़ी हैं वो आप कहीं से भी उठा के आप देख सकते हो, आपको यूट्यूब पे बहुत सारी जगह मिल जाएंगी जहाँ से आप प्रॉपर तरीके से जो टॉपिक्स नहीं क्लियर हैं आपके, जो हैं ही नहीं आपके डीएलएड में, आप उनको कवर कर सकते हो। सेकंड चीज़ ये हो गई आपकी। थर्ड क्या करना है, थर्ड अब आप लोगों को उनका रिवीजन जो है वो मल्टीपल टाइम करना है। देखो रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक फील्ड में रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके। तो यहाँ पे भी आप प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा करेंगे, रिवीजन जितनी ज़्यादा अच्छा करेंगे, उतना अच्छा आप स्कोर कर पाएंगे। और अपने कॉन्सेप्ट क्लियर रखना, कॉन्सेप्ट क्लियर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहेंगे आप क्वेश्चंस यहाँ पे भी गलत कर दोगे। और यहाँ कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आराम से ओपनली आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। 150, 150 में से 150 क्वेश्चंस आप कर सकते हो आराम से क्वेश्चन करने का टाइम भी होगा। एग्जाम में आप लोगों को टाइम की कोई कमी नहीं होने वाली, टाइम जो है वो इनफ रहता है, आप आराम से क्वेश्चन कर सकते हो और टाइम बच ही जाएगा। लास्ट में अगर आप देखोगे टाइम बच ही जाएगा। तो यहाँ पे आप क्या करिए, सबसे पहले प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और देखो ऑफलाइन बैचेस मत ज्वाइन करना, कोई कोचिंग करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोगों ने मेरे से first semester, second semester, third semester पढ़ा हुआ है तो मैं श्योरिटी के साथ कह सकती हूँ कि आपको कोई भी ऑफलाइन कोचिंग लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप ईजिली बहुत आराम से अपना पेपर CTET क्वालिफाई कर सकते हो और देखो कि टेट भी आप क्वालिफाई कर सकते हो बहुत आराम से। बस आप लोगों को सीडीपी की अच्छी से नॉलेज होनी चाहिए, दूसरी पेडागॉजी की अच्छी से नॉलेज होनी चाहिए। तो हम लोगों ने पेडागॉजी जो है वो आपके हिंदी में भी पढ़ी हुई है, पेडागॉजी इंग्लिश की पेडागॉजी ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं, तो सारा कुछ वही आपको देखने वाला दिखने वाला है। तो सबसे पहले आप उठाइए लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर, उससे प्रैक्टिस करना स्टार्ट करिए और देखिए आप अभी कितना स्कोर कर पा रहे हैं, कितने पानी में है। और अगर आपको लग रहा है कि स्कोर आपके 90, 80, 60, 70 जा रहा है, फिर उसके बाद बढ़ाइए, एक महीना भी है, प्रॉपर प्रैक्टिस करके चीज़ें रिवाइज करके प्रॉपर आप बढ़ा सकते हो अपने स्कोर को। देखो मैं ये बात लास्ट पहले भी कह चुकी हूँ और अभी भी कह रही हूँ, जिस बच्चे ने ये दो साल तैयारी करी है, मतलब जिसने मेरे से first semester, second semester, third semester, fourth semester पढ़ा हुआ है, मैं श्योरिटी के साथ आपसे कह सकती हूँ कि आप किसी भी टीचिंग एग्जाम में बैठ जाइए, किसी भी टीचिंग एग्जाम में बैठ जाइए और आप वो एग्जाम बहुत आराम से क्रैक कर लेंगे, बहुत एग्जाम से बहुत आराम से क्वालिफाई कर लेंगे। क्योंकि रीज़न है, आप या तो आप पहले ही सीरीज से पढ़ लीजिए या आप पहले ही मेहनत करके पढ़ लीजिए, पढ़ना तो आपको पड़ेगा ही आपको। अब जिस बच्चे ने अभी सीरीज से पढ़ा होगा, अब वो CTET में बढ़िया मेहनत करके पढ़ेगा, उसे कोचिंग लेने की जरूरत पड़ेगी, उसे सब सारी चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। और जो बच्चा ऑलरेडी यार आपकी एक साल से तैयारी कर रहा है, एक साल से आपकी मेहनत कर रहा है, डेढ़ साल से, उस बच्चे को अब ना तो कोई कोचिंग की ज़रूरत है, ना ही कोई एक्स्ट्रा चीज़ की ज़रूरत है। उसे केवल ज़रूरत अगर है तो लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर की ज़रूरत है, प्रैक्टिस की ज़रूरत है और रिवीजन की ज़रूरत है आपकी, और कॉन्सेप्ट क्लियर करने की ज़रूरत है। बस ये आपको डिफरेंस हर बच्चे को दिखेगा। अब जो आपका सीरीज वाला बच्चा होगा और जो आपके कॉन्सेप्ट वाला बच्चा होगा, दोनों में क्लियर आपको चीज़ें दिखने वाली हैं। इसीलिए आप लोगों ने एक बात मेरी नोटिस की होगी, मैं लगातार आपसे कह रही थी फर्स्ट सेमेस्टर में, सेकंड सेमेस्टर में, थर्ड सेमेस्टर में कि पहले सबसे पहले अपना सिलेबस कंप्लीट करिएगा, then आप प्रैक्टिस के लिए सीरीज उठाइए। मैं खुद आपको प्रैक्टिस कराऊंगी सीरीज से। देखो कोई भी एग्जाम अगर आपको क्वालिफाई करना है, सबसे पहले उसका सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। आप बिना सिलेबस पढ़े एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर सकते। ये की है, हर एक एग्जाम की की है कि सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट करिए, then उसके बाद उठाइए आप एक प्रैक्टिस के लिए। तो वो कोई भी आप question last year question paper उठा सकते हो या कोई सीरीज उठा सकते हो जिससे आप प्रैक्टिस कर पाएं। ये हर एक एग्जाम की की है, वो यूपीएससी का एग्जाम हो, वो एसएससी का एग्जाम हो, वो टीचर लाइन का एग्जाम हो, वो पुलिस का एग्जाम हो, सबसे पहले आपको सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। सिलेबस के बाद ही आप कोई भी प्रैक्टिस उठाइए और करिए, और फिर आप देखिए कितना धमाकेदार स्कोर आने वाला है। ओके, तो अभी आप लोगों को क्या करना है, अभी आप लोगों को कुछ नहीं करना, आप स्टार्ट करिए CTET की तैयारी बहुत धमाकेदार तरीके से। ओके, और बढ़िया से स्कोर लेके आना है, हंड्रेड प्लस स्कोर सभी बच्चों को करना है। यही चीज़ याद रखना कि आप क्वालिफाइंग मार्क्स मत देखिए, आप अपना आप अपना टारगेट फिक्स रखिए कि आपको हंड्रेड प्लस स्कोर जो है वो करना ही करना है CTET के एग्जाम्स में। ओके, ये अपना टारगेट लेके चलना है क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हंड्रेड प्लस स्कोर आपका, क्योंकि कहीं ना कहीं मेरिट में ऐड हो सकता है, तो वो जो भी प्रोसेस रहेगी, लेकिन हमारा टारगेट है हंड्रेड प्लस का आपको जो कि अचीव जरूर करना है।
उसके साथ मैं एक चीज़ और आपसे कहूँगी कि आप लोगों की क्लासेस 4th Semester की कब से स्टार्ट होंगी, सेकंड सेमेस्टर की कब से स्टार्ट होंगी, इसको लेके मैं अपडेट कर दूंगी। मैं आज कर दूंगी शाम को अपडेट, या फिर मैं कल आपको मॉर्निंग या कल दिन तक आपको अपडेट कर दूंगी कैसा क्या रहने वाला है क्लासेस का। तो हम लोग क्लासेस भी स्टार्ट कर देंगे और आपको साथ साथ CTET की प्रिपरेशन करनी है। CTET के लिए कोई आपको 10 या 12 घंटे देने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आप केवल 4 से 5-6 घंटे में अपने CTET की प्रिपरेशन करके अच्छा स्कोर कर सकते हो। ओके, इनफ टाइम है, बस प्रैक्टिस करिए, रिवीजन करिए और कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए। चलिए मिलते हैं इसी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।